जी हाँ, पाइथापोरस थियुरम, नाम तो सुना होगा आपने, पर क्या आप ये जानते हो, कि इस थियुरम को एक लिश्ट 370 अलग-अलग तरीकों से प्रूप किया जा सकता है। इससे पहले कि आप मेरी बातों पे संदेह करें, बस मैं इतना बता दूँ कि ये नंबर गिनीज बुक अफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्स है। अगर यकीन नहीं होता, तो इस पिक्चर को खुद देख लीशिये। अभी जो अपने इस्प्रेइंग पे आप देख रहे हो, ये है गिनीज बुक अफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स 1991 एडिशन। और ये है पीश नंबर 186 से ली गई एक पिक्चर। पिक्चर ढोन ली है, इसलिए मैं इसे रिराइट कर देता हूँ। वैसे आप चाहें तो इस बुक को आउनलाइन आप पर्चेस कर सकते हो। और ये बुक रेर है, फिर भी Amazon इंडिया में ये बुक आपको मिल जाएगा, इसके कीमत more than 8K है आज के दिन जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब सायद आपको मेरी बातों पर यकीन हो गया होगा। तो चलिए, अब उस बुक के बारे में भी बता दूँ, जहां ये सारे डेरिवेशन्स रिकॉर्ड हैं। एक्चुली जो बुक अभी आप अपने स्क्रेन पे देख रहे हो, इस बुक की सेकंड एडिशन 1940 में रिलीज हुई थी। और इस बुक को लिखने वाले थे E.S. Lumeese, अब चाहें तो इसे भी पर्चेस कर सकते हैं। और इस बुक की औरिजिनल कॉपी का मिलना, I think next to impossible है। बट फिर भी इस बुक की 1968 एडिशन आपको Amazon India में मिल जाएगा। कीमत जानना चाहूँ की? बहतर होगा, आप खुद ही देख लो। तो चलिए, चलते हैं कम्प्यूटर इस बुक की यह मैंने टाइप किया Amazon India तो आगए वेबसाइट पे। तो चलिए सर्च बार भी, भुक और राइटर का नाम लिखते हैं। और यह मैंने किया इंटर्स बुक, रिजल्ट आपके सामने हैं। हैरानी हुई, तो क्या आप लेना चाहेंगे इस बुक को? जो भी हो। तो आज इस पीडियो पे हम Garfield Prove of Pythagoras Theorem दिल करने वाले हैं। तो चलिए, फिर without any further due, सुरू करते हैं। Pythagoras Theorem क्या है? यह definitely आप जानते हो, वही b² ब्लस b² is equal to h²। इसी स्टेटमेंट को आज हम फिर से अचीव करेंगे, बट यह प्रोसेस होगा, गर्फिल्ड प्रोसेस, यानि की, गर्फिल्ड के दुआरा फस्ट ताइम इसे डेराइब किया गया था। तो चलिये सबसे पहले समझ लेते हैं, गर्फिल्ड प्रोब आप पाइथागोरस थेरफ को समझने के लिए आपके पास किन किन बेसिक कंसेप्ट का होना इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले, एरिया ओफ ट्राइंगल क्या होता है, आपको यह मालूम होना चाहिए, विच इस हाफ इन्टो, बेस इन्टो, कर्रस्पोंडिंग हाइप, I think this one is very much clear, सकर्ड जो कंसेप्ट है, वो ट्रापीजियम को लेकर के है, यह एक ट्रापीजियम है, दोनों ही ट्रापीजियम है, ट्रापीजियम की एरिया होती है, हाफ, सम और पारलल साइट यानि के A प्लस B, सम और पारलल साइट, इन्टो, एल्टीचूट, इस केस में यह होगा, और इस केस में यह होगा, क्योंकि यह दोनो 90 है, सो, एल्टीचूट राइट यह आपको मालूम होना चाहिए, और थर्ड वान इस, कि अगर यह एक राइट ट्रापीजियम है, तो अब मुझे आप बताओ, क अगर मैं इस दोनों को consider कर दो, तो क्या angle 1 and angle 2 दोनों का sum 90 होगा, बिल्कुल होगा, बस अगर यह तीन चीज़ आप समझ चुके हो, तो फिर गर्फिल्ड प्रोबाँ पाइदागोरस तेरप को काफी इसली आप समझ सकते हो, तो चलिए फिर without any further due सिरु करते हैं, सबसे पहल इसकी length b है और इसकी length कुछ और जैसे की c, x, p, b आप कुछ भी रेक कर सकते हैं, according to Pythagoras theorem, आपको यह प्रोब करना है, a² plus b² is equal to c², right, अब according to Garfield, आपको करना क्या है, यह देखो आप यह, सबसे पहले उस triangle को एक बार retraw कर दो, right, तो यह length है a, यह है b और यह है c, अब इस triangle को rotate करके यहाँ ले आओ, कुछ ऐसे, इस triangle को, सबसकि यह वो triangle है, इस triangle को, चला धियान दीचे का, इस triangle को, ऐसे rotate करके, अच्छा देखना यह b है, right, यह जो लंबी वाली है, यह b है और यह a है, और यह 90 degree है, तो इस triangle को आप ऐसे rotate कर दो, rotate करके यहाँ ले आओ, तो चलिए इसे मैं बना लेता हूँ, no doubt यह length b होगी, और यह एक straight line है, और यह length a, and you know यह है c, correct, अब आप इसे join कर दो, अब जो आपके सामने यह figure है, यह एक trapecium है, and you know this is 90 degree, और यह भी 90 degree है, अब देखो इस right triangle में, यह 90 है, तो क्या इन दोनो angle का sum 90 होगा, देखो ना किसी triangle में, जब यह angle 90 है, तो obviously इन दोनों का sum 90 होगा, मैं individual की बात नहीं कर रहा हूँ, तब तो आपिछा करके फिर तीनों का sum 180 होगा, यानि कि अगर मैं इसे 1 लिख दू और इसे 2 लिख दू, तो मैं यह लिख कर सकता हूँ, angle 1 प्लस angle 2 is equal to 90 देखे, अब देखो यह angle 1, क्या यह angle 1 है, angle 2 यह है, तो चलिए यह है angle 2, और angle 1 यह भी है, and you know where you are, यह भी है, फिलहाल मैं इसे लिखता हूँ, angle 1, मुझे इसकी जरुत नहीं है, अब देखो, इन तोनों angles का sum 90 है, और यह straight line होने के नाथे, इन तीनों angle का sum 180 होना चाहिए, इसलिए यह जो angle है, चलिए मैं उसे grain से लिख देता हूँ, यह जो angle है, यह क्या 90 डिग्री होगा, Am I right? बिल्कुल यह 90 डिग्री होगा, बस समझें आपका काम हो गया, सबसे पहले हम इस figure की area निकालते हैं, और इस figure को एक single trapezium concept करके इस figure की area find करते हैं, and you know that area of that figure, or you can say that trapezium, is equal to half sum of parallel sides, यानि की A plus B, Am I right? A plus B, और altitude, अब देख पा रहे होगे, altitude is A plus B again, तो फिर से आप लेखोगे A plus B, यह formula आपको clear है, अब आप क्या कर सकते हो, A plus B, A plus B, you can write A square plus B square plus 2AB, whole divided by 2, and is equal to A square plus B square divided by 2 plus AB, आपने 2 से divide किया ना इस दो लोगो, तो कुछ ऐसा statement आपकी पास होगा, चलिए, इसे मैं consider कर लेता हूँ, equation 1, once again, you need to find the area of this figure, or trapezium, but इस बार इस trapezium की area हम find करेंगे, by adding the area of this triangle, and this triangle, and this triangle, तो इन तीनों triangles की area को individually find करके हम add कर देंगे, तो obviously यह इस trapezium का ही area होगा, तो चलिए, मैं इसी चीज़ को फिर से रिखता हूँ, area of that figure is equal to, half into, for this triangle, okay, half into base into height, am I right, half into base into height, तो half भी यह लिखना सही होगा, plus area of this triangle, क्या होगा, बता हो, half into, देखो, यह 90 है, रियान दीजिएगा, half into base into height, यानि की, half c into c, which is c square, plus area of this triangle is equal to half into base into height, तो ultimately अब फिर से लिखोगे, half into ab, okay, now, half ab, plus half ab is equal to 1ab, तो चलिए, लिख देते हैं, 1ab, इस तोनों के बदरे, और इसको मैं as usual, copy down कर देता हूँ, यानि की, c square by 2, consider this as equation 2, now, can you tell me, हम equation 1 और equation 2 को equate कर सकते हैं, क्योंकि दोनों same ही figure का area है, तो हम definitely equate कर सकते हैं, so on equating equation 1 and 2, देखो, हमारे पास क्या है, a square plus b square divided by 2, plus ab is equal to, मैं इसे अब देखने चाहरा हूँ, ab plus c square by 2, you can easily cancel out a, b, ab, और अब देखो, आपकी पास statement क्या है, a square plus b square divided by 2, is equal to c square by tau 2, now you can cancel out 2, 2, और अब आपकी पास है, a square plus b square is equal to c square, क्या आपको यही चाहिए था, you can see here, a square plus b square is equal to c square, और अब आपने इसे statement को अचीव किया, and by the way, it was the Garfield proof of Pythagoras theorem, क्यूने रूंकी घ्जस, साष्वरब.